आप सबको ही पता है कि त्यौहार का सीज़न बहुत ही नज़दीक आ गया है तो इस फेस्टिवल सीज़न को और भी स्पेशल बनाने के लिए आज बनाते हैं गुलाब जामुन। तो यहाँ पे मैंने Instant Mix Gulab Jamun का पैकेट लिया है। मार्केट में आपको इजीली ये मिल जाएगा तो उसको एक बोल में ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने 120 ml जितना मिल्क लिया है, ये रूम टेम्परेचर मिल्क है, करीबन एक कप जितना। तो उसको थोड़ा थोड़ा ऐड करके एक ऐसा डो बना लेना है। और अब हम हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और उसको दोनों ही हाथ में अच्छे से अप्लाई कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा आटा लेना है और उसको ऐसे राउंड शेप का बॉल बना लेना है। तो देखिए इसमें एक भी क्रैक नहीं होना चाहिए। अगर इसमें क्रैक होगा तो जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये टूट जाएगा, इसीलिए तो आपको थोड़ा सा ढीला ही आटा बांधना है जिससे कि इसमें क्रैक ना पड़े। अगर हार्ड आटा होगा तो उसमें क्रैक पड़ेगा। और हमें इसको ऐसे ही दोनों हाथ की मदद से राउंड शेप दे देना है। तो आप इसके बजाय जो भी शेप आपको पसंद हो वैसे भी आप बना सकते हो। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया था और उसके बाद ऐसे चमचे की हेल्प से वन बाय वन सारे ही गुलाब जामुन को ऑयल में ऐड कर देंगे। और ये प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम पे ही करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पे ये ऊपर से तो पक जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए आपको इसे लो फ्लेम पे पकाना है जिससे कि ये अंदर तक कुक हो जाए। और अब जो गुलाब जामुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं उसको हम पहले निकाल लेंगे और जो अभी नहीं हुए हैं उसको और पकने देंगे। तो देखिए इसी प्रोसेस से मैंने सारे ही गुलाब जामुन को अच्छे से फ्राई कर लिया है। चलिए अब बनाते हैं चाशनी। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी शुगर लिया है और उसके साथ तीन कटोरी जितना पानी ऐड करना है और उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद करीबन पाँच से सात मिनट तक उबाल लेना है जब तक कि शुगर मेल्ट नहीं हो जाती और चाशनी थोड़ा सा थिक हो जाएगा। उसके बाद उसमें ऐड करना है सैफ़्रॉन और साथ में ऐड करना है तीन से चार इलायची और उसको उबालेंगे। तो देखिए चाशनी बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। अब फ्लेम ऑफ कर देना है और उसके बाद उसमें सारे ही गुलाब जामुन ऐड कर देंगे और उसको हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर देना है। तो जब चाशनी गर्म हो तभी उसमें गुलाब जामुन ऐड कर देना है। अब इसे ढक के करीबन 10 मिनट तक छोड़ देंगे। तो फेस्टिवल सीज़न को स्पेशल बनाने वाली रेसिपी यानी कि गुलाब जामुन बनके तैयार है। वाकई में ये बहुत ही स्वादिष्ट बना था। आपने अभी तक ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरे घर में तो ये सबको ही बहुत पसंद आया था। तो आप भी खाइए और खुश रहिए Happy Tummy With Ammy के साथ। Do like, share and subscribe my YouTube channel and follow for more. Thanks for watching.